Everyone welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? आए हो अच्छे ही होंगे। इस सुपरस्टार की बड़ी फैन थी हेमा मालिनी, फिर भी ठुकरा दिया था मैरिज प्रपोजल। जाने वजह। तो चलिए आपको बताते हैं क्या थी वो वजह। एक्ट्रेस सिर्फ़ नाम से नहीं बल्कि हकीकत में कई सुपरस्टार्स की ड्रीम गर्ल रह चुकी हैं। धर्मेंद्र से शादी करने से पहले उन्हें कई एक्ट्रेस ने शादी के लिए प्रपोज किया था और इस लिस्ट में जितेंद्र और राज संजीव कुमार के साथ साथ सुपरस्टार राजकुमार का नाम भी शामिल है। लेकिन हेमा ने तीनों को रिजेक्ट कर दिया और बाद में धर्मेंद्र के साथ शादी रचाई थी। राजकुमार हेमा मालिनी की अदाओं के दीवाने थे, वहीं हेमा भी सुपरस्टार की बहुत बड़ी फ़ैन थी। उन्हें राजकुमार का यूनिक स्टाइल बहुत पसंद था, लेकिन जब राजकुमार ने उन्हें शादी के लिए प्रपोज किया तो उन्होंने उसे ठुकरा दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राजकुमार को पहली नज़र में ही हेमा मालिनी से प्यार हो गया था। ऐसे में उन्होंने फ़िल्म लाल पत्थर के लिए सॉरी ऐसे में उन्होंने फ़िल्म लाल पत्थर के लिए मेकर्स को हेमा मालिनी का नाम सुझाया था और इस फ़िल्म के लिए पहले एक्ट्रेस वैजयंती माला को कास्ट किया गया था, लेकिन राजकुमार के कहने पर वैजयंती माला को लाल पत्थर से रिप्लेस कर दिया गया और हेमा मालिनी फ़िल्म में आ गई थी। फ़िल्म लाल पत्थर रिलीज़ होने के बाद राजकुमार ने हेमा मालिनी को शादी के लिए प्रपोज कर दिया। हेमा मालिनी ने बहुत पोलाइट होकर उनका प्रपोजल ठुकरा दिया। कहा जाता है कि एक्ट्रेस राजकुमार के लिए खुद को एक फ़ैन की तरह ही पसंद करती थी, ना कि हमसफ़र के तौर पर। हेमा मालिनी के रिजेक्शन से राजकुमार का दिल टूट गया था। राजकुमार ने बाद में जेनिफर पंडित नाम की एक एंग्लो इंडियन महिला से शादी रचाई। जेनिफर एक एयर होस्टेस थी। वहीं साल 1980 में हेमा मालिनी ने बॉलीवुड के ही मैन यानी कि धर्मेंद्र को अपना हमसफ़र बना लिया। धर्मेंद्र पहले से शादीशुदा थे और ऐसे में वे एक्टर की दूसरी पत्नी बनी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.